मनमोहन सिंह जो थे पिछली सरकार, उन्होंने जो ऋण लिया उसको मोदी जी ने भरा। और मोदी जी अगर हैं, यहाँ पे भी बहुत सारे ऋण लिए जा रहे हैं। ये ऋण जो है, इस ऋण की भुगतान कैसे होगा? तो जो विदेशी ऋण होता है, दो सौ बानवे, दो सौ तिरानवे, इन दोनों में चर्चा एक ही जैसी है। दो सौ बानवे और दो सौ तिरानवे में एक जैसी चर्चा है। क्या चर्चा है? केंद्र सरकार ऋण ले सकती है, किससे? विदेश से ले सकती है, विदेश से ऋण ले सकती है, लेकिन यह ऋण संचित निधि पर ही भारित होगा, संचित निधि पर ही इसकी जिम्मेदारी आएगी। ऐसा नहीं है कि अगर वर्तमान सरकार, जैसे मनमोहन सिंह जो थे पिछली सरकार, उन्होंने जो ऋण लिया उसको मोदी जी ने भरा, क्योंकि वो मनमोहन सिंह का ऋण नहीं था, वो भारत की संचित निधि पर पड़ा हुआ ऋण था। और मोदी जी अगर हैं तो ये, ये यहाँ पे भी बहुत सारे ऋण लिए जा रहे हैं। और ये ऋण जो है, इस ऋण की भुगतान कैसे होगा? इस ऋण का भुगतान अगर मोदी जी अपने टर्म में कर दे तो ठीक है, नहीं तो इनके बाद अगर किसी का टर्न आता है तो उस टर्म में वो जो प्रधानमंत्री होंगे वो भरेंगे। तो जो विदेशी ऋण होता है, केंद्र सरकार जो ऋण लेती है, केंद्रीय ऋण विदेशी ऋण से, चाहे वो वर्ल्ड बैंक हो, चाहे वो एशियन डेवलपमेंट बैंक हो, एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट बैंक हो, या फिर न्यू डेवलपमेंट बैंक हो, या फिर आपका जापान से हो, अमेरिका से हो, रूस से हो, अलग अलग देश से बैंक ली ऋण लिया गया, तो वो ऋण किस पे भारित होता है? संचित निधि पर भारित होता है। राज्य सरकार भी चाहे तो ऋण ले सकती है, विदेशी ऋण ले सकती है, लेकिन जब राज्य सरकार विदेश से ऋण लेती है, जैसे जापान से, जापान सरकार से अगर हम लोग ऋण ले सकते हैं, यूपी सरकार है अगर जाके इंग्लैंड से ऋण ले सकती है तो बिल्कुल ले सकती है, बहुत सारा इजी लोन ले सकती है। लेकिन इसमें क्या है, यह ऋण भी संचित निधि पर जाएगा, वो भी भारत की संचित निधि पर जाएगा। किसके निधि पर जाएगा? भारत की संचित निधि पर जाएगा। और यह ऋण लेने से पहले केंद्र सरकार की अनुमति लेना जरूरी है। तो बताइए, विदेश से ऋण केंद्र सरकार भी ले सकती है और राज्य सरकार भी ले सकती है, दोनों में समानता क्या है? दोनों का ऋण भारत के संचित निधि पर आता है, दोनों का ऋण भारत के संचित निधि पर आता है। समझ में आ गया? लेकिन राज्य सरकार यदि लोन लेना चाहे वर्ल्ड बैंक से या जापान से या रूस, चाइना, अमेरिका कहीं से, तो उसको संचित निधि तो भारत सरकार पे जाएगा, इसलिए उसे रिटर्न में केंद्र सरकार की अनुमति की जरूरत होती है। तो केंद्र सरकार कह देगा ठीक है इसको लोन दे दीजिए, तो लोन दिया जाएगा यहाँ पे। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा?